बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स एंड फैमिली। आज मैं बना रही हूँ ये qeema naan जो बहुत ही मज़े के बनते हैं, विद और without oven बनाएंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले जो है वो उसका आटा गूंद रही हूँ जिसमें मैंने सेल्फ raising flour ले लिया है तकरीबन वन एंड हाफ कप और इसमें दही डाल रही हूँ तीन टेबल स्पून। आपके पास सेल्फ raising flour ना हो तो आप प्लेन मैदे से भी बना सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दूँगी कैसे। इसमें मैं एक टेबल स्पून ऑयल भी डाल रही हूँ और साथ में नमक भी डाला है एक टीस्पून। नमक आप अपनी मर्ज़ी से ऊपर नीचे कर सकते हैं, you know that. उसके बाद आपने क्या करना है, इस सबको जो है वो अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और फिर डालना है इसमें एक अदद अंडा। अच्छा, याद रहे यहाँ पे हम yeast के बगैर बना रहे हैं क्योंकि बहुत से लोग कह रहे थे कि yeast नहीं अवेलेबल, तो मैंने कहा कि ये रेसिपी yeast के बगैर बनाएंगे। एंड ट्रस्ट मी ये बहुत ही अच्छे बनते हैं, बहुत कम टाइम में और yeast से अच्छे फूलेंगे। तो यहाँ पे जो है मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसको गूंद रही हूँ। ये सॉफ्ट सी कंसिस्टेंसी आ जाए तो बस इसके ऊपर ऑयल लगा के इसको 10 मिनट के लिए आपने रेस्ट करने देना है। और आ जाते हैं अपनी Filling की तरफ। तो ये कीमा मैंने लिया है जो कि लैम्ब का कीमा था, मैंने बॉईल कर लिया था। जिंजर गार्लिक इसमें डाल के और ज़ीरा डाल के मैंने इसको उबाल लिया था और पानी बिल्कुल खुश्क कर लिया था। तो अब जो है इसमें मैंने एक अदद टमाटर, एक अदद प्याज और एक अदद मैंने इसमें Green chilli डाल दी है जो कि ऑप्शनल है, और साथ में इसमें धनिया और पुदीना भी डाला है। यहाँ पे नमक, कुटी मिर्च, Chaat masala, ज़ीरा और Anardana powder भी मैं इसमें डाल रही हूँ। इन सब की क्वांटिटी स्क्रीन के साइड पे आ रही हैं। तो अब ये सारा कुछ डाल के मैंने सिर्फ इसको मिक्स कर लिया है। चूँकि कीमा बहुत ड्राई था तो ये अच्छी सी इसकी Filling रेडी हो चुकी है। आप इस Filling को बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं या फ्रिज में रख दीजिए, काफ़ी अरसा चल जाएगी। तो ये जो आटा है ये बिल्कुल रेडी है। अभी 10 मिनट के बाद अब मैं इसको काट रही हूँ। चार इक्वल साइजेस बना रही हूँ क्योंकि इसे चार naan बनेंगे। तो इसी तरह से आप जो है वो चार इक्वल साइजेस करके और इसके बाद इसके पेड़े बनाने बना लीजिए। और ये बनाने के बाद आपने जैसे रोटी बनाते हैं उसी तरह से इसकी रोटी बना के और फिर हम इसमें डालेंगे Filling। अच्छा, Filling जो है वो कुछ लोगों को naan में बहुत ज़्यादा पसंद होती है और कुछ को कम पसंद होती है। ये ऑप्शन मैं आप पे छोड़ती हूँ, आपने जितनी डालनी हो, मुझे काफ़ी सारी पसंद है। तो मैंने डाल के जो है इसको इस तरह से Fold कर रही हूँ जिस तरह से आप देख रहे होंगे। I don't know how to explain it. तो ये करने के बाद मैंने इस तरह से ऊपर से सबको जोड़ के वो जैसे वो पोटली नहीं होती वो बना के और ऊपर से इसको ट्विस्ट कर दिया है ताकि ये खुले नहीं। तो उसके बाद मैंने जो है वो उस पेड़े को जो है वो बेल लिया है और ये हमारा ईजी पीजी सा naan बिल्कुल रेडी है। नहीं, अभी नहीं रेडी, <laughs> इसके अभी हमने इसको ऑब्वियसली कुक तो करना है, लेकिन उससे पहले जैसे वो प्रोफेशनल्स नहीं होते वो उसके ऊपर इंप्रेशंस देते हैं, पता नहीं उनके पास कोई सांचा होता है या हाथों से देते हैं, लेकिन हम हाथों से इस तरह से इंप्रेशंस इसके दे के उंगलियों के और उसको हम जो है वो बेकिंग ट्रे में शिफ्ट कर देंगे। यस, मैंने बिल्कुल बताया है कि इसको हम विदाउट बेकिंग भी बनाएंगे, यानी हम इसे चूल्हे पे भी बनाएंगे। तो ये वाले जो बेकिंग वाले हैं इनके ऊपर आप इस तरह से एक अंडा फेंट के और उसके ऊपर ब्रश कर दीजिए। और ब्रश करने के बाद क्या करना है कि इसके ऊपर डालने हैं तिल। जी, इससे इसकी लुक भी बहुत अच्छी आएगी और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आएगा। तो इनको हम 10 से 12 मिनट के लिए तकरीबन बेक कर लेंगे 350 डिग्री फ़ारेनहाइट पे। और जो हमने बनाना है चूल्हे के ऊपर उस उसके लिए मैंने एक पैन को अच्छी तरह से स्प्रे कर दिया है ऑयल से और फिर मैंने उसके ऊपर पराठा या naan <laughs> डाल दिया है। आपके पास स्प्रे वाला ऑयल ना हो तो आप बटर या वैसे भी दूसरा ऑयल भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक साइड से तकरीबन पाँच मिनट मैंने ढक के पकाया है, उसके बाद मैं इसकी साइड चेंज कर रही हूँ। लेकिन उससे पहले मैं दूसरी साइड पे भी थोड़ा ऑयल स्प्रे कर रही हूँ। आप चाहें तो बटर भी लगा सकते हैं। और लगाने के बाद इसको कर देंगे फ्लिप। देखिए कितना खूबसूरत रंग आया है एक साइड से। तो दूसरी साइड से भी हमें ऐसा ही प्यारा सा कलर चाहिए, सिर्फ तीन से चार मिनट लगेंगे और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो ये जो है ये वाला naan चूल्हे वाला थोड़ा जल्दी बन जाता है, ये इसका एडवांटेज है। जो oven में है वो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेंगे। तो ये वाला naan बिल्कुल रेडी है और ये बहुत मज़े का, बहुत सॉफ्ट बना है और ये oven वाले naan भी रेडी हैं। I know oven वाले naan थोड़े ज़्यादा प्रोफेशनल लगते हैं, जैसे आपने बाहर बाज़ार से ख़रीदे हैं, लेकिन जो तवे वाला naan है या पैन वाला है वो भी कोई कम नहीं है, वो भी बहुत मज़े का बना है और बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। मैं आपको ये खोल के भी दिखाती हूँ कि ये कितने मज़े के naan हैं and they are full of filling. तो ये अगेन अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। कोई रिक्वेस्ट रिकमेंडेशंस हो तो ज़रूर बताइएगा और ये naan ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। और इंशाल्लाह मैं आपसे मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल नई रेसिपी के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।